Hello friends, a very warm welcome to all of you in this channel. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं type of inflation. This is Anand Mohan Tiwari and in today video we are going to talk about the types of inflation, यानी मुद्रास्फीति के प्रकार कितने होते हैं, महंगाई कितने प्रकार की होती है। तो जैसा कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं, जो हमारा पहला है वो है क्रीपिंग Inflation, यानी रेंगती हुई महंगाई। तो क्रीपिंग Inflation क्या होता है? जब Inflation एग्जिस्ट करता हो और इसका रेट बहुत स्लो हो, यानी धीरे धीरे महंगाई बढ़ रही है, किसी भी चीज़ की कीमत एकदम से नहीं बढ़ रही है, यानी जीरो टू नाइन परसेंट के बीच में जो चीज़ें बढ़नी शुरू हो जाती हैं, जब महंगाई धीरे धीरे अर्थव्यवस्था में लाई जाए तो उससे क्या बोल, उसको क्या बोलते हैं हम? क्रीपिंग Inflation, यानी रेंगती हुई मुद्रास्फीति, यानी रेंगती हुई महंगाई। दूसरा जो है हमारे पास उसको बोलते हैं हम गैलोपिंग Inflation, यानी चलती हुई मुद्रास्फीति। When inflation is large and accelerating, जब महंगाई तेज़ी से छाए। फॉर एग्जाम्पल रशिया की जो इकोनॉमी थी वो 1980 के बाद वहाँ पर महंगाई एकदम से बढ़नी शुरू हो गई थी। इसको बोलते हैं हम चलती हुई मुद्रास्फीति, यानी चीज़ों के रेट एकदम से बढ़ने शुरू हो जाएं। क्रीपिंग Inflation में रेंगती हुई महंगाई में धीरे धीरे बढ़ा महंगाई बढ़ रही थी, जबकि गैलोपिंग Inflation यानी चलती हुई महंगाई, महंगाई के अंदर मुद्रास्फीति के अंदर प्राइस एकदम से बढ़ने शुरू हो जाएंगे। अगला जो कंडीशन है तीसरा, जिसको बोलते हैं हम हाइपर Inflation, भागती हुई महंगाई। When inflation is existing high, जब महंगाई हद से ज़्यादा हो, यानी परचेजिंग पावर ना के बराबर होने लगे सबकी, मतलब कोई चीज़ें खरीदने में असमर्थ हो जाए। जैसे Germany after second world war हुआ था, जर्मनी का बहुत बुरा हाल हो गया था। वहाँ पर उस वक्त आप ऐसी सिचुएशन आ गई थी कि बैग भर भर के पैसे दीजिए और आपको एक चपाती और एक ब्रेड मिलता था। तो ऐसी सिचुएशन आ जाए उसको बोलते हैं हम हाइपर Inflation, महंगाई हद से ज़्यादा हो जाना हाइपर Inflation कहलाता है। तो I hope आपको ये हाइपर Inflation समझ आया होगा। आगे चलते हैं, अगला है डिमांड पुल Inflation। इसका मतलब क्या हुआ? मांग बढ़ोतरी मुद्रास्फीति। जब महंगाई बढ़ती हुई मांग के कारण आई, फॉर एग्जाम्पल कोरोना वायरस में सैनिटाइजर का रेट बढ़ना, आप डिमांड पुल Inflation कह सकते हैं। मार्केट के अंदर सैनिटाइजर का डिमांड इतना ज़्यादा हुआ कि जो सैनिटाइजर पहले जो हंड्रेड रुपीज़ में आते थे उन्होंने ढाई सौ, ढाई सौ रुपये, दो सौ रुपये जो शॉपकीपर थे उन्होंने इसके प्राइस महंगा करना शुरू कर दिया, यानी मास्क और सैनिटाइज़र की कीमत में अचानक से वृद्धि हो गई क्योंकि एक सिचुएशन ऐसी बन गई थी। तो जब भी डिमांड जब मार्केट में उन चीज़ों की डिमांड बढ़ जाए एकदम से किसी चीज़ की, तो उसकी महंगाई बढ़ जाए, उसको बोलते हैं हम डिमांड पुल Inflation, मांग बढ़ोतरी मुद्रास्फीति। I hope you got this point, आपको समझ आया होगा डिमांड पुल Inflation। आगे चलते हैं, कॉस्ट पुल Inflation। जब महंगाई बढ़ती हुई कारक लागत के कारण आती है। इसका मतलब क्या हुआ? कॉस्ट पुश Inflation. जब मान लीजिए फैक्ट्री में कोई वस्तु बन रही थी और उस फैक्ट्री के रॉ मटेरियल महंगे हो गए, जैसे कपड़ा मिल था, कपड़े मिल का उसको जो रुई था वो उसको महंगे मिल रहे हैं, धागे महंगे मिल रहे हैं, तो अल्टीमेटली वो शर्ट उस पैंट की कीमत बढ़ जाएगी। इसको बोलते हैं कॉस्ट पुश Inflation. यानी जब महंगाई किसी चीज़ की प्रोडक्शन में लगे, लगने वाले कारकों के कारण बढ़ जाए। तो I hope आपको ये समझ आया होगा कॉस्ट पुश Inflation क्या होता है। जब महंगाई बढ़ती है उसका कारण क्या होता है, फैक्ट्री में जो रॉ मटेरियल है वो महंगे होने शुरू हो गए। तो I hope आपको ये समझ आएगा। आगे चलते हैं। अगला जो हमारा है वो है बोटल नेक Inflation, यानी टोंटी मुद्रास्फीति। When inflation is due to fall in supply side, मतलब क्या हुआ, सप्लाई एकदम से कम हो गया, किसी चीज़ का सप्लाई कम हो गया। तो अगर किसी चीज़ की सप्लाई कम हो जाए तो उसकी जो महंगाई है वो बढ़ जाए। फॉर एग्जांपल मान लीजिए किसी किसान, जब किसान अचानक से फसलें ख़राब हो गई बारिश या किसी भी कारण से जब फसलें ख़राब हो जाती हैं और उस साल मान लीजिए प्याज की फसल पूरी ख़राब हो गई और प्याज नहीं आया मार्केट में, तो उससे क्या होगा, प्याज का कीमत मार्केट में एकदम से बढ़ जाएगा। उसको बोलते हैं टोंटी मुद्रास्फीति या फिर बोटल नेक Inflation. यानी किसी भी चीज़ में किसी ऐसी वस्तु का महंगा होना जिस, जिसका कारण क्या हो, पीछे जो उसका पूर्ति ना हो पाए, यानी सप्लाई साइड में कमी आ जाए। जैसे प्याज के केस में ले लीजिए, अगर प्याज की सप्लाई कम हो गई मार्केट में तो क्या होगा, प्याज की कीमत अचानक से बढ़ जाएगा। इसको बोलते हैं bottleneck inflation. I hope you got the point. आगे चलते हैं। अगला है कोर Inflation, यानी कोर मुद्रास्फीति। जब महंगाई को खाने पीने की वस्तुएं और ऊर्जा को हटाकर निकाली जाए, यहाँ पर महंगाई को लंबे समय के लिए निकाली जाती है, यानी कोर Inflation हम बोलते हैं जब हम महंगाई को कैलकुलेट कर रहे हैं पर उसके अंदर हम खाने पीने की वस्तु को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, खाने पीने की वस्तुएं और ऊर्जा को हटाकर बाकी महंगाई निकाला जाए, उसको बोलते हैं हम कोर Inflation. और आगे आता है हेडलाइन Inflation. हेडलाइन Inflation उसको बोलते हैं जब महंगाई को खाने पीने की वस्तुएं और ऊर्जा को मिलाकर निकाली जाए, जहां पर महंगाई छोटे समय के लिए निकाली जाती है। तो याद रखना है जब महंगाई को लंबे समय के लिए निकाला जाए वो कोर Inflation है, जब महंगाई को हम छोटे समय के लिए निकालते हैं तो वो हमारा हेडलाइन Inflation है। I hope आपको ये चीज़ें समझ आई होंगी। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कैसे हम कैलकुलेट करते हैं Inflation को। आज की वीडियो में यहीं तक रखेंगे। I hope you like this video. If you like the video kindly press the like button and don't forget to subscribe this channel, and also don't forget to press the bell icon so that you can get the video updation whenever we upload the new video, you get notification first. Okay, thank you. Thank you very much for watching this video. Have a great day.